अगर आप भी हेयर फॉल से बहुत परेशान है, हेयर थिनिंग की प्रॉब्लम है, डेंसिटी कम हो गई है, बाल लंबे नहीं हो रहे हैं, तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल होने वाली है, क्योंकि ये हाईली रिक्वेस्टेड वीडियो है। मेरे पास बहुत दिनों से यही कमेंट्स आ रहे थे कि हमारे बाल बहुत झड़ रहे हैं, हेयर थिनिंग की प्रॉब्लम हो गई है और डेंसिटी कम हो रही है, तो आप कोई सॉल्यूशन बताएँ। तो इसका जो लाइव रिजल्ट है ना, आप मेरी बेटी आकृति के बालों में देख सकते हैं। ये एक पुरानी वीडियो क्लिप पड़ी थी, इसमें आप इसके बालों की डेंसिटी और लेंथ देख लीजिए और अब इसके बालों की लेंथ और डेंसिटी आपके सामने है। ऐसा आपके साथ भी हो सकता है, बस आपने इस हेयर ऑयल को आज ध्यान से देखना है और बनाना है, फिर इसे रेगुलर यूज़ करते रहना है। और इसे बनाना कोई मुश्किल नहीं है, बहुत इजी रेमेडी है इसकी। बस जो होम रेमेडीज़ होती है ना, वो धीरे धीरे असर करती हैं, पर अपना असर दिखाती ज़रूर है। आपको अंदर से पॉजिटिव होकर ही इसे यूज़ करना है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इस ऑयल को बनाने के लिए कुछ करी लीव्स ले लेना और दो चम्मच ले लेना मेथी दाना का पाउडर। और इसे हमने बनाना है कोकोनट ऑयल में। यहाँ पर मैंने डेढ़ सौ मिलीलीटर कोकोनट ऑयल लिया है। ऑयल को हमेशा लो फ्लेम पर ही बनाएं और इसके ज़्यादा गर्म होने से पहले ही हमने करी लीव्स को थोड़ा सा दरदरा करके इसमें डाल देना है। हमने यहाँ पर फ्रेश करी लीव्स यूज़ की हैं, तो फ्रेश करी लीव्स में पानी होता है और अगर हम तेज़ गर्म ऑयल में इसे डालते तो ये चिटकने लगती है और हमारे ऊपर भी आ सकती हैं, इसलिए तेल को ज़्यादा गर्म नहीं करना है, उससे पहले ही करी लीव्स को दरदरा करके इसमें डाल देंगे। देखिए, जब हमें किसी चीज़ के फ़ायदे पता होते हैं तो हमारी बॉडी पॉजिटिवली उसे एक्सेप्ट करने के लिए प्रिपेयर हो जाती है और उसके हमें पॉजिटिव रिजल्ट्स मिलते हैं। तो आज मैं आपको बता देती हूँ कि जो करी लीव्स होता है ना, इसमें भरपूर मात्रा में vitamin A, B, C and E होता है, जो कि हमारी स्कैल्प को हेल्दी बनाने में हेल्पफुल होता है। इससे हमारे बाल मजबूत होते हैं, हेयर फॉल कंट्रोल होता है और साथ में बाल तेज़ी से बढ़ते हैं। अब इसमें मैंने मेथी दाना पाउडर डाल दिया है। जो मेथी दाना होता है इसमें प्रोटीन एंड विटामिन सी होता है, हमारी स्कैल्प को हेल्दी रखता है, बालों को घना लंबा करने में मदद करता है और इसके बीजों में आयरन की बहुत अच्छी मात्रा होती है जो कि ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाती है और बालों को अंदर से मजबूत करती है। अब इस ऑयल को हमने तब तक पकाना है जब तक कि हमारे करी लीव्स का पानी न सूख जाए, क्योंकि अगर इस करी लीव्स में ज़रा सा भी पानी रह गया तो हमारा ऑयल ख़राब हो सकता है। इस ऑयल को किस तरह से आपने लगाना है अभी मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगी। आप वीडियो को ध्यान से देखना, क्योंकि अगर आपको बेस्ट रिजल्ट चाहिए तो आपको अच्छे से समझ आना चाहिए कि इस ऑयल को हमने कैसे यूज़ करना है। मैं जिस तरह से अपनी बेटी के बालों में ये ऑयल यूज़ करती हूँ, मैं आपको वो वाला तरीका बताऊँगी और उससे आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेंगे। तो आप इस वीडियो को ध्यान से देखें। अब ये देखिए, ऑयल अच्छे से प्रिपेयर हो चुका है, करी लीव्स भी अच्छे से ड्राई हो चुकी हैं और मेथी दाना जो है वो गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो अब इस ऑयल को हमने ठंडा करने के लिए रख देना है, फिर एक कांच के कंटेनर में इसे भर कर रख लेंगे। मेरी फैमिली में जिसने भी इस ऑयल को यूज़ किया ना, उन सबको इससे बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिले हैं, इसीलिए आज आपके साथ ये ऑयल शेयर कर रही हूँ। तो आप भी इस ऑयल को एक बार ज़रूर ट्राई करके देखना।
तो अब ये देखिए ऑयल पूरी तरह से ठंडा हो चुका है, सारे इंग्रेडिएंट्स इसमें अच्छे से इन्फ्यूज़ हो चुके हैं। अब एक आपने एयर टाइट कांच का कंटेनर लेना है और उसमें इस ऑयल को छान लेना है। इसे यूज़ करने के बाद आपको 100 परसेंट अच्छा रिजल्ट मिलेगा और अच्छा रिजल्ट मिलने पर वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर देना, क्योंकि इससे मुझे मोटिवेशन मिलती है आपके लिए ऐसी यूज़फुल वीडियोज़ लाती रहने की। और इसके साथ साथ जो वायरल हेयर डाई हैक्स है ना, उन पर मैं एक्सपेरिमेंट्स करती रहती हूँ और उनके ट्रू रिजल्ट्स भी आपके साथ शेयर करती हूँ। अगर आप इस तरह की वीडियोज़ में इंटरेस्टेड हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और ये देखिए हमारा हेयर ऑयल बनकर रेडी है। अब इसे आपने कैसे लगाना है वो मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ पर मैंने अपनी बेटी के बालों की रिक्वायरमेंट के हिसाब से दो चम्मच ऑयल लिया है। अब इसमें मैं डाल दूँगी एक चम्मच कैस्टर ऑयल। अगर आपको हेयर थिनिंग की प्रॉब्लम रहती है, हेयर फॉल बहुत होता है और बालों की ग्रोथ नहीं हो रही है, तो आप इस कैस्टर ऑयल का अगर एक चम्मच इसमें ऐड कर देंगे तो ये आपके बालों में एक तो नेचुरल मॉइस्चर बनाए रखेगा, आपके बालों को शाइनी बनाएगा और साथ में आपके बालों की ग्रोथ को बूस्ट करेगा। तो इस तरह से आप ऑयल यूज़ करेंगे तो आपका हेयर फॉल कंट्रोल होगा, बालों की ग्रोथ अच्छी हो जाएगी और साथ में बाल हेल्दी रहेंगे।